नमस्कार, मैं तान्या सिंह और आप देख रहे हैं ek news 24 सही खबर पक्की खबर के साथ 10 प्रमुख खबरें। बिहार के गया पहुँची द प्लूरल्स पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष पुष्पम प्रिया चौधरी ने भगवान बुद्ध की ज्ञान भूमि बोध गया से 2025 विधानसभा चुनाव के राजनीतिक अभियान की शुरुआत की है। बोधगया पहुँची पुष्पम प्रिया चौधरी ने कहा कि भगवान बुद्ध की धरती से उन्होंने महायान यात्रा शुरू की है। बुद्ध की धरती पर उनसे आशीर्वाद लेकर पार्टी के सदस्यों से मिल रही हैं। उन्होंने कहा कि यह राजनीतिक अभियान की शुरुआत है जो 2025 विधानसभा चुनाव की है। बिहार में शिक्षकों के लिए दूसरे चरण की सक्षमता परीक्षा के नतीजे घोषित हो गए हैं। बीएसईबी अध्यक्ष आनंद किशोर ने आज रिजल्ट जारी कर दिया है। कक्षा एक से पाँच में बंगला, उर्दू और हिंदी में इक्यासी दशमलव बयालीस प्रतिशत पास हुए हैं। वहीं कक्षा छह से आठ में से सात विषय के लिए इक्यासी दशमलव इकतालीस पास घोषित हुए हैं। दुमका में चुनावी रैली करने पहुँचे गृह मंत्री अमित शाह ने सीएम हेमंत सोरेन से जवाब मांगा है। उन्होंने बाकायदा इसके लिए सीएम हेमंत सोरेन को ट्वीट करने को कहा है। थ्रिसूर साइबर सेल ने एक स्कैमर को उसकी ही चाल में फंसा दिया है। वीडियो कॉल पर मुंबई पुलिस का अफसर बनने का नाटक करते स्कैमर को पकड़ने का यह मजेदार मामला वायरल हो गया है। बिहार उपचुनाव में आरजेडी के सुधाकर सिंह ने सत्ता पक्ष पर गड़बड़ी करने का आरोप लगाया है। जी हां, सिंह का दावा है कि इंडिया गठबंधन की जीत होगी। उन्होंने कहा कि आरजेडी सभी वर्गों की पार्टी है। लंबी लड़ाई लड़ने के बाद आखिरकार एक बार फिर उस कार्यालय को चिराग पासवान की पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास को सौंप दिया गया है। भवन निर्माण विभाग के द्वारा कार्यालय मिलने के बाद लोजपा रामविलास की प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। देश भर के गरीब और मध्यवर्गीय परिवारों के बच्चे बच्चियों के लिए प्रधानमंत्री विद्या लक्ष्मी योजना बड़ा वरदान साबित होने वाली है। आपको बता दें कि देश के आर्थिक रूप से कमजोर परिवारों के बच्चे जो पैसों की तंगी के कारण उच्च शिक्षा हासिल करने से वंचित रह जाते हैं और उनके सपने दम तोड़ देते थे, अब ऐसे गरीब बच्चों के लिए केंद्र सरकार ने बड़ी पहल की है। भारतीय कप्तान रोहित शर्मा के घर किलकारी गूंजी है। रोहित की वाइफ ऋतिका सजदेह के बेटे को जन्म दिया है। शुक्रवार रात को सोशल मीडिया पर फैंस की ओर से कई रिपोर्ट्स सामने आई है, जिसमें इस खबर की घोषणा की गई है। सूत्रों के अनुसार इस खबर की पुष्टि भी हो गई है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेली जाने वाली बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी की शुरुआत 22 नवंबर से होने वाली है। आपको बता दें कि सीरीज का पहले मैच 22 से 26 नवंबर तक पर्थ में खेला जाने वाला है। उससे पहले टीम इंडिया को एक और बड़ा झटका लगा है। खबरों की माने तो भारतीय क्रिकेट टीम के दाएँ हाथ के बल्लेबाज शुभमन गिल पहले टेस्ट मैच से बाहर हो सकते हैं। नयनतारा ने एक ओपन लेटर में साउथ सुपरस्टार धनुष को जमकर लताड़ा है। नयनतारा ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपने ओपन लेटर में धनुष को खूब खड़ी खोटी सुनाई है।
आपको बता दें कि नयनतारा ने इस अपने ओपन लेटर में सोशल मीडिया और इंडियन फ़िल्म इंडस्ट्री में हंगामा मचा दिया है। दरअसल यह सारा मामला नयनतारा की लाइफ पर based documentary Nayanthara beyond the fairy tale से जुड़ा हुआ है। तो आज के लिए इतना ही। ऐसी प्रमुख खबरों के लिए देखते रहिए news 24। धन्यवाद।